आप भक्त हैं और आप जानते हैं कि भक्ति का रंग जिन पर चढ़ा हुआ होता है उन पर कोई और रंग असर नहीं करता। वे नकारात्मकता में भी सकारात्मकता को तलाश कर लेते हैं। यदि कोई उनका बुरा भी चाहता है ना और उनका बुरा हो भी जाता है तो वो उस बुरे होने में भी अच्छाई को तलाश ही लेते हैं, उसमें भी वो अवसर निकाल लेते हैं। यही है वास्तविक भक्त की परिभाषा। कोई 80 के दशक का एक प्रसंग आपके चरणों में रख रहा हूं। आप जानते हैं कि 80 के दशक में अक्सर गांव में अधिकांश लोगों के घर कच्चे ही होते थे, घास फूस की झोपड़ियों में रहते थे, कुछ दरवाजे भी ऐसे ही होते थे और नीचे मार्बल, पत्थर अथवा फर्श तो होते ही नहीं थे, कच्चा ही होता था, जिन्हें गोबर से लीप करके अच्छा बनाने का प्रयास किया जाता था। और गांव में, उस गांव में जो महात्मा रहते थे निरंकारी थे। पड़ोस में रहने वाले व्यक्ति उनसे जलते थे, वो कोई ना कोई ऐसा कार्य करते रहते थे जिससे ये महात्मा परेशान हो जाएं। उस दिन इन महात्माओं के घर सत्संग था दोपहर के बाद में। पड़ोसी ने क्या किया, सवेरे सवेरे इनके घर को गंदा करने के लिए इनके आंगन में गोबर फेंक दिया। गोबर फेंकने वाले व्यक्ति ने सोचा होगा कि शायद गोबर को देखकर इनकी संगत पर कोई विपरीत प्रभाव पड़ेगा और वो इस व्यक्ति को कुछ बुरा भला भी कह सकते हैं। कुल मिलाकर के गोबर फेंकने के पीछे जो कारण था वो यह था कि इन्हें दुख मिले चाहे जैसे भी मिले, परंतु वो भी पक्के निरंकारी थे। निरंकारी मतलब निरअहंकारी, जिनके अंदर अहंकार होता ही नहीं। गोबर देखकर वो दुखी होने के बजाय खुश हो गए। दरअसल उस दिन उन्हें अपने घर के आंगन को लीपने के लिए गोबर मिल नहीं रहा था और उन्होंने गोबर फेंका और इन्होंने उस गोबर को अपने घर में लीप लिया। लीप लिया मतलब आपदा को महात्माओं ने अवसर बना लिया। और फिर शाम को बहुत अच्छी तरह से सत्संग हुआ। सत्संग में आने वाले महात्माओं ने उन्हें भरपूर आशीर्वाद दी और फिर सबने वहां से प्रस्थान कर लिया। अब इन महात्माओं ने उस गोबर फेंकने के लिए गोबर फेंकने वाले परिवार को धन्यवाद दिया। एक सच्चा निरंकारी, एक सच्चा ब्रह्मज्ञानी विपरीत परिस्थितियों को भी अपने अनुकूल कर लेता है, वो अभिशाप को भी वरदान में परिवर्तित कर लेता है, वो बुराई में भी अच्छाई को ढूंढ लेता है। और यही होता है उसके ब्रह्मज्ञानी होने का फर्क, यही होता है उसके ब्रह्मज्ञानी होने का उस पर प्रभाव कि हर परिस्थिति में वो एक जैसा रहता है, हर विपरीत परिस्थिति को भी वो अपने अनुकूल बनाने का लगातार प्रयास करता है और इस काम में उसके सहायक होते हैं ये ब्रह्म सतगुरु ही उसके सहायक होते हैं। और इस तरह से उसका जीवन चलता है निर्बाध, अनवरत लगातार प्रवाह उसके जीवन का निरंतर बहता रहता है, क्योंकि उसके जीवन में आने वाली रुकावटों को भी वो अपने साथ-साथ ही गतिमान कर लेता है। चलो, रुकावटें तो आती हैं उसके जीवन में भी, परंतु वो उन रुकावटों को भी अपने साथ चलने के लिए मजबूर कर देता है। आओ चलें, आओ चलें, आओ चलें, सतगुरु के बताए हुए रास्ते की तरफ निर्बाध गति से, और इस तरह से रुकावटें भी उसकी सहायक बन जाती हैं, उसके काम में मदद करने लगती हैं, जैसे इस परिवार के साथ हुआ था। तो आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट में बताइएगा जरूर, आपको वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा है तो इसे शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। Channel यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन निरंकार। Channel Hindustani Gaurav जो दास ने शुरू किया है, आप उसे जरूर देखिएगा, क्योंकि सनातन समाज में हमारे पुराणों में तमाम ऐसी कहानियां दर्ज हैं, ऐसी बौद्ध कथाएं दर्ज हैं जो कहती कुछ प्रतीत होती हैं, वास्तविक अर्थ उनका कुछ और होता है और हमें लगता है कि ये झूठ है, ये गलत है, ये असंभव है। कुछ भी असंभव नहीं है। उनका वास्तविक अर्थ क्या है, इस Channel पर वही क्लियर करने का प्रयास किया जा रहा है। तो आप Channel Hindustani Gaurav को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और उस पर आने वाली वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा और प्रत्येक वीडियो को देखिएगा अवश्य।